मतलब अगर आप पत्रकारों को पर्तिबंदित कर रहे हैं तो ये चाइना और इंडिया दोनों के हितों के अनुकुल नहीं होगा और ये दोनों के हितों के सुरक्षित नहीं करेगा चले आगे देखते हैं मतलब अभी चाइना ने भारत के दो जर्नलिस्ट के वीजा को फ्रीज किया है उसमें दाहिंदू न्यूज पेपर का बेजिंग का जो अपने ये हैं कोरिस्पोंडेंट उनका भी सामिल है तो ये दर्सा आता है कि जब जियो पॉलिटिकल टेंसन होता है पड़ोसी देशों के साथ तो उसमें जर्नलिस्ट को मतलब दुर्भाइगे रूप से अब कह सकते हैं कि उनको इसका बहुत ही खामियाजा करना पड़ता है कि उनको दबा दिया जाता है चाइनाज गवर्मेंट ऑन अप्रिल 6, 2023 सेड इस डिसिजन वाज रेस्पोंस टो इंडिया टेकिंग स्टेप्स एम्ड़ेट चाइनीज जर्नलिस्ट अब चाइनीज सरकार का ये कहना है चाइनीज को कि हम इसलिए ऐसा डिसिजन ले रहा है क्योंकि भारा सरकार ने चाइन जर्नलिस्ट के उपर ऐसा कर रही है तो हम परतिक्रिया कर रहे हैं इन 2017 चाइना सेड इंडिया हैट स्टेंड दिविजाज फॉर इंडिया बेस्ट रिपोर्टर्स तो थ्री मॉंस डाउन फ्रॉन येर्ट इज दिन नॉर्म इन बोथ कंट्रीज मतलब 2017 में भी चाइना ने कहा था कि इंडिया ने क्या है कि इंडिया बेस्ट रिपोर्टर को जो उनका है उनके बेजा को सौर्टन कर दिया था थ्री मॉंस के लिए तो ऐसी बात थी मतलब और मार्च 31 को इस साल जो है रिपोर्ट का कहना यह है कि एक चाइना का रिपोर्टर है उनको कहा गया कि आप इंडिया छोड़ दीजे ऐसी रिपोर्ट आ रही है मतलब चाइना के इस प्रतिक्रिया वादी रुख के यह पर आप देख सकते हैं तो टू इंडिया रिपोर्टर को यह कहा गया है कि चाइनी वीजा को आप एक साल के वेलिटी के अंतर गर्ट आप रिस्टोर किजिये नहीं तो आपको काउंटर मेजर आपके खिलाप लिया जाएगा यह सब चीज मतलब अगर समगरता से आप देखेगा तो यह समभव है कि कोई रिपोर्टर नहीं रहेंगे दुनिया के दो लार्जेस्ट कंट्रीज में को कवर करते हुए उसमें कोई रिपोर्टर नहीं रहेंगे इस पॉर्चुनेट डवलपमेंट और यह बहुत ही मतलब दुरुभाइगे पुर्न एक हम कह सकते हैं कि स्थिती देखी जा रही है मतलब विकास हो रहा है इस चेत्र में हम कह सकते हैं कि परत्ध गायता के चेत्र में एक के access को restore कर रहे हैं तो यह सही नहीं है यह सठिक नहीं है ऐसा कहना इंडिए अंटिल 2016 reporters from both countries were on one year visa and largely lived to do their work 2016 तक दोनों देशों के जो है reporters थे वो एक साल के visa के लिए lift थे बचे वे थे मतलब एक साल के visa के लिए आप काम कर सकते हैं एक साल तक 2016 तक उनका था कि एक साल तक आप आपकी visa जो है अलाव की जाएगी the troubles began that year when three jinjua reporters were expelled after visiting a Tibetan settlement without permission from the Home Affairs Ministry which subsequently began placing all Chinese reporters in three months visa तो समय से तब खड़ी हुए जब तीन Chinese reporter जो थे उनको expel कर दिया गया था तिबबत के settlement पे जो तिबबत जो अभी विवादित मुद्धा आप कह सकते हैं कि कुछ एद तक बना हुआ ही जब चाइना ने उसको एनेक्स किया उसके बाद से तो अगर चाइना का कहना है कि आप गिरिया मंत्रालाई के आदेस को लिए बिना आप तिबबत के मुद्धे पे रिपोर्टिंग करने जा रहे हैं तो इस जगह पे जाना फिर आप तेस के सुरक्षा के खिलाब कर रहे हैं समप्रफ़ता के खिलाब कर रहे हैं इसलिए उनको एक्सपेल कर दिया गया और उसके बाद से चाइनीज रिपोर्टर को तीन मंद का इवीजा मिलने लगा था फिर इंडिया एपिर्स टू इंक्रीजिंगली फॉलोइंग दी चाइनीज फ्लेवेक बाइ टाइटिनिग स्कूर्ट्नी अं फॉरें रिपोर्टर्स इंजनल इंडिया भी चाइना के इस जो गैम को है फ्ले ओर ने katsotim foreign reporters की scrutiny कर रहा है इंडिया has a G20 host highlighted the strength of its democracy but recent actions including governments over the top response to BBC documentary a fear to sue insecurity इंडिया इस साल G20 का host है नेतरित कर रहा है और अपने लोगतंतर की strength को दिखा रहा है लेकिन कुछ जो actions हो रही है जिसे BBC documentary के बाद उसका जो response आ रहा है BBC के खिलाब तो ये कुछ असुरक्षित इस्तिती को दर्सा रही है वाइल निदली इस राइट टो स्कृतिनाइज नन जर्नलिस्टिक एक्टिविटीज अफ सम चाइनिज रिपोर्टर्स restricting all of them will be counterproductive ठीक है ये निदली इस समन्द में सही है कि आप जो भी चाइनिज रिपोर्टर के जो गेर पत्र कारिता की जो activity होती है जो non-journalistic होती है actually उसको journalist के मतलब विद्देश से नहीं किया जा रहा है इसे activity को scrutinize कर रही है तो वो सही है निदली लेकिन अगर आप सब को उस हिसाब से restrict किजेगा तो ये counterproductive हो सकता है on the spectrum of Chinese media coverage largely negative on India ground reports have been among the more multifaceted sowing sites of India that most Chinese usually do not get to see अगर आप China के media के coverage को देखिएगा largely negative on India उसमें फिर उपसे इंडिया के बारे में negative भी दिखाया जाता है और ground reports have been among the more मतलब ground reports को बहुत ही मल्ड बहु आयामी रूप से उसको किया जाता और इंडिया के बारे में एक negative भी बनाने की कोसिस की जाती है और sowing sites of India that most और ऐसे चीज़ को इंडिया का दिखाता है इंडिया के sites से जो अधिकतर Chinese नहीं देखना चाहते हैं Beijing मतलब आप सबसे पहले तो negative चीज़ दिखाएगी और इंडिया के बारे में उन चीज़ों को दिखाएगी उन गेर महत्पन चीज़ों को दिखाएगी जो Chinese लोग interest ही नहीं जना चाहेंगे कि यह सब अगर माल लेज़े इंडिया में हो रही है तो यह सब देख के हम क्या करें तो ऐसी ऐसी चीज़ों को Chinese journalist का approach रहा है Beijing meanwhile also extends to lose from its decision to restrict Indian media access Beijing का भी यह इस्तिती रहा है कि वो जो है न Indian media के access को lose कर रहा है मतलब Indian media के access को restrict करने का उसका जो decision है तो उसमें भी वो आगे बढ़ रहा है last year's fake news of a cup in China published in Indian websites अब एक तक्ता प्लट जो चाइना का जो था last year 2022 में Chinese तक्ता प्लट से सम्मझेत कुछ fake news बाइरल हो रही थी Indian websites पे वो highlight कर रहा था कि उसके on the ground contest को अब चाइना के स्थिती में यह actually में क्या चीज है ground level पे वो चीज नहीं था लेकिन वो एक fake news के रूप में तक्ता प्लट की बात चल रही थी इंडियन वेबसाइट में तो जाइड से बात है चाइनीज गवर्मेंट इस प्यक्षन ली moreover if Beijing is now justifying its phrasing of visas by pointing to reciprocity it should be aware that reciprocity would also mean giving Indian organizations the kind of freedom that Chinese media enjoy in India तो इसका मतलब यह हो गया कि बीजिंग जो अभी justify कर रहा है वीजा को freeze करके इंडियन journalist की तो उसका मतलब यह भी है कि आप अपने तरफ से जो इकाम कर रहे हैं उसका मतलब यह भी है कि इंडिया से भी वह प्रिक्षा कीजिए इंडिया भी पारिक्ता का जो पॉइंट है मतलब अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो इंडिया भी ऐसी कर सकती हैं इवन इंडिया अप्सेंस आफ चाइनीज इंप्लोई जिंज्वा औं सीजी टियन केंटियो तो रिपोर्ट इंडिया आप ओप्सक्राइब अगरेश्ट इंडिया नापेश्ट आपस्ट, विज्गम्ण पार्ण अरणिया अगरेश्ट को चाइन चाहिए ने भी आप्सक्राइब भी आजिया ओडिया ओद्सक्राइब ढउट लुल्ड का पैसाईटिया।